असलाम नेकल यह मेरा पार्सल जो है मैंने दराज.pk से बुक किया था यह आ गया है इसमें आप देख सकते हैं यह प्राइज इसकी क्या है इसमें तीन आइटम्स मैंने साइद गनी के तीन प्रोडक्स मंगवाए थे एक इसमें उट्टन है दो फेस वाशेज और तीनों जो हैं वह 85-85 रुपीज के थे पर इसके पास सिर्फ मुझे जो डिलिवरी चार्जस देने पड़े हैं वह सिर्फ 14 रुपीज जस्ट 14 रुपी टोटल अमाउंड ये देख लेयां और इसके अंदर से तीन आइटम्स मैंने इसके अंदर है मेरे मौझूद मैं निकाल के आपको दिखाती हूं वेट मैं इसकी अन्बॉक्सिं करती हूं और ये मैंने इसका पाकेट फोल लिये इसमें तीनों चीज़े मौझूद हैं और सई केंडिशन में कोई खराब नहीं हुई हैं ये है सईद गनी का संदल खास उप्टन अच्छा पाकेट है कोई इतना छोटा भी नहीं है ना कोई इतना बड़ा है ये मेडियम साइज पाकेट है इसका और इसका रिजल बहुत अच्छा है अगर आप इसको वीक में दो बार लगाएं दूद के साथ में लाकर मैं तो लगाती हूं वेरी स्किन में तो सूट करता है यह काफी अच्छा है सेकिन आइटम है मेरा यह है उप्टन फेस वाश और से देखने बहुत वताएं यह कितना है यह कि 60 ml और यह इसकी देखें यह है इसकी प्राइस वैसे 100 है और मुझे 85 का पढ़ाई है और बैस पिफोर यह 2021 तक जो है यह वैलिड है कि साइज भी इतना छोटा नहीं है इसका ताफी बड़ा साइज है इसी 60 ml का मैंने दूसरा मंगवाया है यह रोज कि पेस वॉश और इसकी भी हंडर्ड रुपीज ही पेर प्राइज है और यह टू गृष ज कौन तक यह जम चआए है और सबसे बस्तामती है कि यह जो मैंने देखी कि यह सील पैक है अपिन नहीं दोनों सील पैक हैं अंदर से कोई ऐसे शुक शुबे वाली बात नहीं है कि कुछ इदर उदर की बात हो ऐसा कुछ भी नहीं है यह मेरे तीनों प्रॉड़क्स यह मौजूद है और मैं आपको एक और खास बात बताना चाहती हूँ अगर आपका आइटम कहीं से खराब है या कोई मसला है तो आपके इस बॉक्स के अंदर आपको एक यह फॉर्म मिलता है इस फॉर्म को कहते हैं रिटर्न फॉर्म इसमें फॉर्म मौजूद है इसमें तरीका भी मौजूद है कि आप पार्सल को जो है ना अंडामेज जो भी मसला है ना आपने इसको पैक करना है री लेबल करना है और इसको टीसीस के ऑफिस में आपने इसको ड्रॉप बॉक्स मे ना दलवाना है ठीक है अब किस तरह से करना है यह देखें कौम के अंदर आइटम लिखा हुआ है रीजन और कमेंट पर अगरा मेरा यह फेस वाश खराब होता तो मैं इदर लिखती कि फेस वाश रीजन इस डामेज और जो भी है और कमेंट के यह अच्छा नहीं है या खुलावा जो भी रीजन है इसके बाद यह मेरी ट्रैकिंग आईडी है ठीक है मैं सर्फ इस लेवल को जो पार्सल का जो लेवल है ना इसको कट आफ करके अपने इसी बाक्स पर दोबारा इसको पेश करके अपनी पुरानी पपरीची को तार दूँगी इसको पेश करके और मैं इसको दोबारा से टी टीसी एस वालों के पाद जमागा रहाँगे तो फिर मेरा रीफ़वन्ड हो जाएगा मुझे या फिर हो सकता है प्रोड़क्ट दुबारा आ जाए कुछ भी ऐसा अगर मसला हो तो यह इस तरह से यह चेंज हो जाता आइटम बोंडोन पर यह ऐसी दिल वोनी कि जाए कि कभी कुछ चीज खराब निकले तो आप यह नहीं سमझें कि वापस नहीं हो सकता जिये वापस जडरूर हो कि आईटम आपके ऐसी बात नहीं है थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो जरूर बताएं और अगर अच्छी नहीं लगे तो भी जरूर बताएं जरूर कमेंट करें ताके पता चले के क्या कमी है ओके अला आफिस खयाल रखिये अपना